हेलो फ्रेंट्स वेलकम टूए MCX गोल्डन सिल्वर अनलाइसिस दोस्तों आप लोग प्लीज चनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल अकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे वट्सप चनल का लिंक दिया हुआ है आप लोग लिंक क्लिक करके वट्सप चनल जोइन कीजिएगा मार्केट अर्स पे गोल्ड और सिल्वर के रिगार्डिंग अपडेट्स वाट्सप पे मिलता रहेगा और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है आप लोग लाइक कोमेंट और शेयर करके हम लोगों को मोटिवेट भी करते रहिएगा दोस्तों अभी हम लोग गोल्ड और सिल्वर के मुव्मेंट को समझने के लिए डॉलार इंडेक्स का अनालैसिस कर लेते हैं तो डॉलार इंडेक्स के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं एड़ टाइम ओफ रेकोर्डिंग दिस वीडियो डॉलार इंडेक्स 104.63 के पास करता है तब जो है डॉलार इंडेक्स में फिर से स्ट्रॉंग अपमूव दिख सकता है और उसी हिसाब से गोल्डर सिल्वर में करेक्शन दिख सकता है और दोस्तों क्यूंकि आज के ट्रेडिंग सेशन में डॉलार इंडेक्स में अपमूव दिख रहा है और उसी हिसाब से gold or silver में correction and consolidation दिख रहा है और दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने whatsapp चनल पे update किया था मेड़ी लिस्ट में जो geopolitical tension चल रहा है यह अगर escalate होता है तब जो है gold or silver में फिर से up move दिख सकता है और दोस्तों economic जो factors है यह gold or silver के लिए negative बन गया है और उसी हिसाब से दोस्तों इस्रेल और Lebanon का news और उसके साथ साथ economic news भी gold और silver के लिए बहुत ही important होने वाला है दोस्तों अभी हम लोग mcx silver का technical analysis कर लेते हैं और उसके बाद mcx gold का technical analysis करते हैं दोस्तों mcx silver के daily chart पे हम लोग देख सकते हैं silver में continuous downfall दिख रहा है और दोस्तों 31st July को जो interest rates के regarding decision आने वाला है इसमें अगर fed के तरफ से hawkish commentary आ जाता है तब जो है silver में और भी जादा downfall आने वाले समय में दिखने वाला है दोस्तों mcx silver के 1R के chart पे हम लोग देख सकते हैं at the time of recording this video silver 80,900 के बास trade कर रहा है और दोस्तों silver के 1R के chart पे हम लोग देख सकते हैं 81,300 silver के लिए important resistance बन गया है और दोस्तों 81,300 के उपर 81,500 silver के लिए बहुती important resistance बना हुआ है और दोस्तों mcx silver के 1R के chart पे हम लोग देख सकते हैं 80,500 silver के लिए important support बन गया है और दोस्तों 80,500 के नीचे 80,000 silver के लिए बहुती important support बना हुआ है और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर price 80,000 से 80,500 के range के पास आता है तब जो है फिर से price में up move दिख सकता है उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर price नीचे आता है तब जो है lower level पे strict stop loss लगा के फिर से higher level के लिए trail कर सकते है और उसी हिसाब से दोस्तों 80,500 के उपर 81,000 बनने वाला है first target 81,000 के उपर 81,300 से 81,500 का range है यह बनने वाला है price के लिए second target और दोस्तों आने वाले समय में अगर price 81,500 का important resistance भी break कर देता है तब जो है हम लोग higher level पे 82,000 और 82,000 के उपर 82,500 के लिए trail कर सकते है और दोस्तों आने वाले समय में अगर price 80,500 का important support break कर देता है और इसके नीचे 1R के chart पे strong bearish candle form करता है तब जो है हम लोग higher level पे 81,000 के पास trick stop loss लगा के lower level के लिए trail कर सकते है और उसी हिसाब से दोस्तों 80,500 के नीचे 80,000 बनने वाला है first target 80,000 के नीचे 79,000 बनने वाला है next target और अगर आने वाले समय में price 79,000 का support भी break कर देता है तब जो है हम लोग lower level पे 78,000 के level के लिए trail कर सकते हैं यह रहा दोस्तों MCX silver का complete analysis अभी हम लोग MCX gold का analysis कर लेते हैं तो MCX gold के 1R के chart पे हम लोग देख सकते हैं at the time of recording this video gold 61,140 के पास trade कर रहा है दोस्तों 1R के chart पे हम लोग देख सकते हैं 68,500 से 68,600 का जो range है यह price के लिए बहुती important resistance zone बन गया है और दोस्तों 1R के chart पे हम लोग देख सकते हैं 68,000 price के लिए बहुती important support बन गया है हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर price 68,000 के उपर sustain करता है और इसके उपर 1R के chart पे strong bullish candle फोर्म करता है तब जो है हम लोग lower level पे strict stop loss लगा के higher level पे 68,500 से 68,600 के level के लिए trail कर सकते हैं और दोस्तों आने वाले समय में अगर price 68,600 का important resistance भी break कर देता है और इसके नीचे 1R के chart पे strong bearish candle फोर्म करता है तब जो है हम लोग higher level पे strict stop loss लगा के lower level के लिए trail कर सकते हैं और उसी हिसाब से दोस्तों 68,000 के नीचे 67,500 के नीचे 67,000 के level के लिए trail कर सकते हैं तो यह रहा दोस्तों MCX Gold का complete analysis आशा करता हूँ आज के analysis आप लोगों को अच्छे लगा होगा थैंक्स पर वचिंग द विडियो